हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आशा करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel blogger Pragati M N P में। तो आज बनने चल रहा है अरबी के पत्तों की भाजी। रेसिपी को पूरा देखने के लिए वीडियो को एंड तक देखें। पत्तों को धुल के ले लिया है, अब इनको बारीक बारीक कट कर लेंगे। पत्ते सभी कट हो चुके हैं। अब मसाला डालने के लिए तैयार कर रहे हैं। हम इसमें नॉर्मल मसाले जो डेली में यूज करते हैं वही यूज करेंगे, कोई अलग से मसाला नहीं। और दो छोटी छोटी प्याज बारीक काट के इसमें डालेंगे। और ये Besan को छान लिया है। इधर एक तरफ कढ़ाई में पानी गर्म होने रख दिया है और अब तैयारी करते हैं इसका एक डो बनाने के लिए। और इसमें हल्का हल्का पानी डाल के इसे आटे की तरह गूंदना है। और ये देखिए आटे की तरह तैयार हो गया है ये। और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब देखिए इसके छोटे छोटे रोल बनाकर तैयार कर लेंगे सभी। तब तक पानी भी अच्छे से उधर बॉईल हो गया है। और अब इसमें ये छोटे छोटे रोल बनाए थे वो डाल देंगे और इसको ढक के गैस के फ्लेम को स्लो करके इसे पकने देंगे। और तब तक इधर मसाले की तैयारी करते हैं। लहसुन प्याज ये हमने चॉप कर लिया है। और देखिए तब तक ये बॉयल हो गए हैं और इनको निकाल के छोटा छोटा कट कर लेंगे। कट हो चुके हैं। अब इनको फ्राई करने की तैयारी करते हैं। फिर से वही हम अपने डेली यूज वाले नॉर्मल मसाले ले लेंगे। और कढ़ाई में तेल गर्म हो चुका है और मसाले घोल के डालेंगे ताकि ये चिपके चिपके रहे, मसाला जले ना। और प्याज हमने कढ़ाई में डाल दिया है, प्याज अच्छे से भुन गया है। अब इसमें घुला हुआ मसाला ऐड कर देंगे। अभी अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें ये अरबी के पत्ते के पीसेस डालेंगे और इन्हें बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और सिंपल तरीके से बनके तैयार हुए हैं। इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें।